वीडियो दिखने के लिए सब्सक्राइब करें बेल आइकन दबा कर पाएं लेटिस्ट नोडिफिकेशन्स क्या वज़े कि जो खासदार के वर्फ लोगों में उत्सा था एक जोश था वह अभी नहीं दिखाई दे रहा है यह यह चीज तो मैं भी घूम रहा हूं जो सुबह से तो यह मैसूस कर रहा हूं कि वो जो एलेक्शन की वो जो रुहानियत थी वो रुहानियत कहीं आज जो है कि एलेक्शन में नजर नहीं आरी उसकी क्या वज़े है अब यह सारी पार्टी के लोगों नहीं जो है इसके ओपर गवर करना चाहिए कि यह यह मजलिस इत्याद मुस्लिमीन की जो रुहानियत थी वो कहां चली गई क्या वज़े आप क्या बोलना चाहिए ने अब इसमें मैं क्या बोलूँगा मुझे ओटिकिट नहीं दिया इसलिए ऐसा हुआ मेरा बोलना तो यह रहेंगा लेकिन कहीं न कहीं ऐसा लग रहा है मुझे कि मजलिस इत्याद मुस्लिमीन ने अवामी ताईद जो उनको हासिल थी 2014 में और उसके बाद पूरे एलेक्शन के अंदर वो कहीं तो भी खोती हुई नजर आ रही या उसके अंदर जो है वो जो इंट्रेस्ट था वो जजबा था वो कहीं न कहीं मुझे कम नजर आ रहा शायद हो सकता है कि मजलिस इत्याद मुस्लिमीन ने अपने वर्कर्स प अगर और खदीर मौलाना भी है मयम कोमीदवार भी है इतने सारे मुसल्मान रहेंगे तो बहुत साथा इंतिशार रहेंगा तो हमारी गुजारिश है आप से कि आप जो है इससे अलेक्शन में से आप बाहर आ जाईए और जो भी फैसला होंगा लात आला जिसको भी जीताना चाहेंगा वो उसकी जीत को खुबल कर रही है लिहादा मैंने उल्मा एकराम पे और सारी मिली दंजीमों के जम्मेदारान से शहर के बहुत अहम लोग मौजूद थे वहाँ पर उनके बोलने पे जो है अपना जो है नॉमिनेशन फॉर्म वापस ले लिया और जो है अपनी जिए के खामोज बठाओं भी अब क्या कहेंगे जादे ज़्यादा लोग जो है तो बाहर निकल कर मतदान पे जहन दें मेरी तो तमामी जो है वोटर से गुजारिश है कि वह जादा ज़्यादा लिकल बाहर निकल कर अपने जमूरी हक करें और अंगबाद विधान इस मुजोड है जो जनता के पास अवान करना चाहते है यह बताना चाहते है कि मतदात आऊ को क्या वो कहना चाहते है और क्या जूरत है आज के युवाओ को चो तो सर ये जो मतदात है उनसे अड़्याद्यों तर्लत हमाने में मुंत्खप किया था can जोश था, वो जोश मुझे ऐसा दिख रहा है कि नहीं है और ओटिंग परसंटेज अभी कम है और ओटिंग परसंटेज के तरफ द्यान देना चाहिए और ओटिंग को बढ़वाना चाहिए और मैं सबसे अपील करता हूँ कि अपने घरों से निकल के ज्यादा ज्यादा ओट क क्षर करता है कि अपने फिर दोटिंग देना चाहिए और भी झाहिए